सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की भूगोल की पाठ्यपुस्तक Prithvi hamara awas. प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ दो, globe, akshansh एवं deshantar, पृष्ठ दस से पृष्ठ अठारह तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ globe, akshansh एवं deshantar, पृष्ठ दस। पिछले अध्याय में आप पढ़ चुके हैं कि हमारी पृथ्वी गोलाकार नहीं है। यह उत्तर एवं दक्षिण ध्रुवों पर थोड़ी चपटी तथा मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि यह कैसी दिखती है? इस संबंध में जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपनी कक्षा में सावधानीपूर्वक globe को देखिए। globe पृथ्वी का लघु रूप में एक वास्तविक प्रतिरूप है। यहां चित्र में globe की तीन छवियों को दिखाया गया है, जिसमें akshansh एवं deshantar रेखाओं को दर्शाया गया है। साथ ही तीसरे चित्र में पृथ्वी के अक्ष को दिखाया गया है। globe विभिन्न आकार एवं प्रकार के हो सकते हैं। बड़े globe जो आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं ले जाए जा सकते, पॉकेट में रखने योग्य छोटे globe तथा गुब्बारे जैसे globe जिनमें हवा भरी जा सकती है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाए जा सकते हैं। globe स्थिर नहीं होते हैं। इसे उसी प्रकार घुमाया जा सकता है जैसे कुम्हार का पहिया या लट्टू घूमता है। globe पर देशों, महाद्वीपों तथा महासागरों को उनके सही आकार में दिखाया जाता है। पृथ्वी के समान किसी गोले पर किसी बिंदु की स्थिति का वर्णन करना कठिन है। अब प्रश्न यह उठता है कि इस पर किसी स्थान की स्थिति कैसे बताई जा सकती है। इसके लिए हमें कुछ बिंदुओं एवं रेखाओं के संदर्भ की आवश्यकता होती है। आप देखेंगे कि एक सुई globe में झुकी हुई अवस्था में स्थित होती है, जिसे अक्ष कहा जाता है। globe पर वे दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है, उत्तर तथा दक्षिण ध्रुव हैं। globe को इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है। लेकिन याद रखें, इन दोनों में एक अंतर है। पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं होती है। यह अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती है, जो एक काल्पनिक रेखा है। एक अन्य काल्पनिक रेखा भी globe को दो बराबर भागों में बांटती है। आओ कुछ करके सीखें।
एक बड़ा सा गोलाकार आलू या गेंद लें। स्वेटर बुनने वाली सलाई को इसके अंदर घुसा दें। यह सलाई globe पर दर्शाए गए अक्ष के अनुरूप है। अब आप इस आलू या गेंद को उसके अक्ष पर बाएँ से दाएँ घुमा सकते हैं। पृष्ठ ग्यारह। इसे vishuwat vrit कहा जाता है। पृथ्वी के उत्तर में स्थित आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिण वाले आधे भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। ये दोनों बराबर के आधे भाग होते हैं। इस प्रकार vishuwat vrit पृथ्वी पर एक काल्पनिक वृत्त बनाती है एवं यह पृथ्वी पर विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने का सबसे महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है। vishuwat vrit से ध्रुवों तक स्थित सभी समानांतर वृत्तों को akshansh या समानांतर रेखाएँ कहा जाता है। अक्षांशों को अंश में मापा जाता है। vishuwat vrit शून्य अंश akshansh को दर्शाती है। चूँकि vishuwat vrit से दोनों तरफ़ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है, अतः इसका माप होगा 360 अंश का एक बटा चार, यानी 90 अंश। इस प्रकार 90 अंश उत्तरी akshansh उत्तर ध्रुव को दर्शाता है तथा 90 अंश दक्षिणी akshansh दक्षिणी ध्रुव को। इस पृष्ठ पर चित्र 2.2 दिया गया है, जिसमें पृथ्वी के अक्षांशों के विषय में दिखाया गया है। इस चित्र पर vishuwat vrit को दर्शाया गया है। साथ ही vishuwat vrit से उत्तर की ओर उत्तर ध्रुव तक समानांतर रेखाओं को भी दर्शाया गया है। साथ ही vishuwat vrit से दक्षिण की ओर स्थित समानांतर रेखाओं को भी दर्शाया गया है। इस प्रकार vishuwat vrit के उत्तर की सभी समानांतर रेखाओं को उत्तरी akshansh कहा जाता है तथा vishuwat vrit के दक्षिण स्थित सभी समानांतर रेखाओं को दक्षिणी akshansh कहा जाता है। इसलिए प्रत्येक akshansh के मान के साथ उसकी दिशा यानी उत्तर या दक्षिण को भी लिखा जाता है। सामान्यतः इसे उ या द अक्षर से व्यक्त किया जाता है। उदाहरण के लिए महाराष्ट्र में चंद्रपुर एवं ब्राजील दक्षिण अमेरिका में बेलो होरिजोंटे दोनों एक ही akshansh 20 अंश पर स्थित हैं, लेकिन चंद्रपुर vishuwat vrit के 20 अंश उत्तर में एवं बेलो होरिजोंटे vishuwat vrit के 20 अंश दक्षिण में स्थित है। इसलिए हम कहते हैं चंद्रपुर 20 डिग्री उत्तर akshansh पर तथा बेलो होरिजोंटे 20 डिग्री दक्षिण akshansh पर स्थित है। चित्र 2.2 से स्पष्ट है कि जैसे जैसे हम vishuwat vrit से दूर जाते हैं, अक्षांशों का आकार घटता जाता है।
महत्वपूर्ण akshansh यानी समानांतर रेखाएँ। इस पृष्ठ पर चित्र 2.3 में महत्वपूर्ण akshansh एवं ताप कटिबंध दर्शाए गए हैं, जैसे मध्य भाग में vishuwat vrit तथा उत्तर की तरफ kark rekha, उनके मध्य का भाग ushankatibandh, तत्पश्चात उत्तर ध्रुव वृत्त और kark rekha और उत्तर ध्रुव वृत्त के बीच का भाग उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध, उसके पश्चात उत्तरी शीत कटिबंध और उत्तर ध्रुव। इसी प्रकार vishuwat vrit तथा दक्षिण में makar rekha. इसी प्रकार vishuwat vrit और उसके ठीक नीचे makar rekha. इसी प्रकार और नीचे दक्षिण में दक्षिण ध्रुव वृत्त, makar rekha और दक्षिण ध्रुव वृत्त के बीच का भाग दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध, इसके पश्चात दक्षिणी शीत कटिबंध तथा दक्षिण ध्रुव। vishuwat vrit शून्य डिग्री, उत्तर ध्रुव नब्बे डिग्री उत्तर तथा दक्षिण ध्रुव नब्बे डिग्री दक्षिण के अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण akshansh अर्थात समानांतर रेखाएँ और भी हैं। ये हैं पृष्ठ संख्या बारह। पहला, उत्तरी गोलार्ध में kark rekha साढ़े तेईस डिग्री उत्तर। दूसरा, दक्षिणी गोलार्ध में makar rekha साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण। तीसरा, vishuwat vrit के साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर में उत्तर ध्रुव वृत्त। चौथा, vishuwat रेखा के साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण में दक्षिण ध्रुव वृत्त। पृथ्वी के ताप कटिबंध। kark rekha एवं makar rekha के बीच के सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है, इसलिए इस क्षेत्र में सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है तथा इसे ushankatibandh कहा जाता है। kark rekha तथा makar rekha के बाद किसी भी akshansh पर दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता है। ध्रुव की तरफ सूर्य की किरणें तिरछी होती जाती हैं। इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में kark rekha एवं उत्तर ध्रुव वृत्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में makar rekha एवं दक्षिण ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र का तापमान मध्यम रहता है, इसलिए इन्हें शीतोष्ण कटिबंध कहा जाता है। उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त एवं उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण ध्रुव वृत्त एवं दक्षिणी ध्रुव के बीच के क्षेत्र में ठंड बहुत होती है, क्योंकि यहाँ सूर्य क्षितिज से ज्यादा ऊपर नहीं आ पाता है, इसलिए ये शीत कटिबंध कहलाते हैं।
इस पृष्ठ पर चित्र 2.4 अ और चित्र 2.4 ब दिखाए गए हैं। दोनों चित्रों में एक बोर्ड दर्शाया गया है, जिस पर टॉर्च का प्रकाश पड़ रहा है। चित्र अ में बोर्ड को टॉर्च के प्रकाश के 90 डिग्री के कोण पर रखा गया है, अतः टॉर्च से निकलने वाला प्रकाश बोर्ड पर ज़्यादा नहीं फैल रहा। इस चित्र अ के नीचे लिखा गया है, सीधी सतह पर टॉर्च का प्रकाश तेज तथा कम क्षेत्र पर फैलता है। इसी प्रकार चित्र ब में बोर्ड को काफ़ी तिरछा कर दिया गया है, जिससे टॉर्च का प्रकाश समानांतर न पड़ के काफ़ी तिरछा पड़ रहा है। इसकी वजह से टॉर्च का प्रकाश बोर्ड पर काफ़ी अधिक क्षेत्र में फैल रहा है। चित्र ब के नीचे लिखा गया है, तिरछी सतह पर टॉर्च का प्रकाश कम तेज परंतु अधिक क्षेत्र में फैलता है। deshantar क्या है? किसी स्थान की स्थिति को बताने के लिए उस स्थान के akshansh के अतिरिक्त कुछ और जानकारियों की आवश्यकता भी होती है। आप देख सकते हैं कि प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीप एवं हिंद महासागर में स्थित मॉरिशस द्वीप एक ही akshansh 20 डिग्री दक्षिण पर स्थित हैं। उनकी सही स्थिति जानने के लिए यह पता करना होगा कि उत्तर ध्रुव को दक्षिण ध्रुव से जोड़ने वाली संदर्भ रेखा से पूर्व या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है। इन संदर्भ रेखाओं को देशांतरीय याम्योत्तर कहते हैं तथा उनके बीच की दूरी को deshantar के अंशों में मापा जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र 2.5 दिया गया है, जिसमें पृथ्वी के globe पर deshantar रेखाओं को दर्शाया गया है, साथ ही उनके अंशों को भी लिखा गया है। पृष्ठ तेरह। प्रत्येक अंश को मिनट में तथा मिनट को सेकंड में विभाजित किया जाता है। ये अर्धवृत्त हैं तथा उनके बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ़ बढ़ने पर घटती जाती है एवं ध्रुवों पर शून्य हो जाती है, जहाँ सभी देशांतरीय याम्योत्तर आपस में मिलती हैं। akshansh या समानांतर रेखाओं से भिन्न सभी देशांतरीय याम्योत्तरों की लंबाई समान होती है, इसलिए इन्हें सिर्फ़ मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन था। तब सभी देशों ने निश्चय किया कि greenich, जहाँ ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित है, से गुजरने वाली याम्योत्तर से पूर्व और पश्चिम की ओर गिनती शुरू की जाए। इस याम्योत्तर को प्रमुख याम्योत्तर कहते हैं। इसका मान शून्य डिग्री deshantar है तथा यहाँ से हम 180 डिग्री पूर्व या 180 डिग्री पश्चिम तक गणना करते हैं।
प्रमुख याम्योत्तर तथा 180 डिग्री याम्योत्तर मिलकर पृथ्वी को दो समान भागों, पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती हैं। इसलिए किसी स्थान के deshantar के आगे पूर्व के लिए अक्षर पू तथा पश्चिम के लिए अक्षर प का उपयोग करते हैं। यह जानना रोचक होगा कि 180 डिग्री पूर्व और 180 डिग्री पश्चिम याम्योत्तर एक ही रेखा पर स्थित हैं। अब globe पर akshansh यानी समानांतर रेखाओं एवं देशांतरीय याम्योत्तरों के द्वारा बनी ग्रिड को देखो। इस पृष्ठ पर चित्र 2.6 में globe पर ऐसी ही ग्रिड को दर्शाया गया है। अगर आपको किसी स्थान के akshansh एवं deshantar की सही जानकारी हो तो globe पर आप उस स्थान का पता आसानी से लगा सकते हैं। उदाहरण के लिए असम में धुबरी 26 डिग्री उत्तर akshansh एवं 90 डिग्री पूर्व deshantar पर स्थित है। अब उस बिंदु को देखें जहां ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं। यह बिंदु धुबरी की सही स्थिति होगा। इसको समझने के लिए कागज पर समान दूरी वाली क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर रेखाएं खींचिए, जैसा कि अगले पृष्ठ पर मौजूद चित्र 2.7 में दर्शाया गया है। ऊर्ध्वाधर रेखाओं को संख्या 1, 2, 3, 4 से तथा क्षैतिज रेखाओं को क, ख, ग, घ, ङ अक्षरों से व्यक्त करें। जिन बिंदुओं पर ये ऊर्ध्वाधर एवं क्षैतिज रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं, वहां कुछ छोटे वृत्त खींचिए। इन छोटे वृत्तों को अ, ब, स, द तथा ध नामों से व्यक्त कीजिए। मान लीजिए कि ऊर्ध्वाधर रेखाएं पूर्व देशांतरों एवं क्षैतिज रेखाएं उत्तरी अक्षांशों को व्यक्त करती हैं। आओ कुछ करके सीखें। एक वृत्त खींचिए। मान लीजिए कि प्रमुख यमयोत्तर इसे दो बराबर भागों में बांटती है। पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध को रंग कर नामांकित कर दीजिए। उसी प्रकार एक दूसरा वृत्त खींचिए, जिसे vishuwat vrit दो बराबर भागों में बांटे। अब उत्तरी गोलार्ध एवं दक्षिणी गोलार्ध को रंग दीजिए। पृष्ठ चौदह। इस पूरे पृष्ठ पर विश्व का मानचित्र दिखाया गया है, जिस पर विश्व के समय क्षेत्र दर्शाए गए हैं। इस चित्र में greenich रेखा भी दर्शाई गई है। साथ ही greenich रेखा से आगे जाते हुए समय को कितना पीछे करना है या कितना आगे बढ़ाना है, इस विषय में भी जानकारी दी गई है और हर एक समय क्षेत्र यानी टाइम जोन की संख्या भी लिखी गई है।
जैसे भारत का टाइम जोन है साढ़े पाँच घंटे, तो उसके आगे प्लस साढ़े पाँच लिखा गया है। इसी प्रकार क्योंकि मैक्सिको अमेरिकी महाद्वीप में पड़ता है तो ये greenich रेखा से पीछे है, अतः इसके समय क्षेत्र में माइनस छह लिखा गया है। पृष्ठ पंद्रह। अब आप देखेंगे कि वृत्त अ ख डिग्री उत्तरी akshansh तथा एक डिग्री पूर्वी deshantar पर स्थित है। अन्य वृत्तों की स्थिति ज्ञात करें। इस पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव आठ दिया गया है, जिसमें एक प्रकार की ग्रिड बनाई गई है। साथ ही अ, ब, स, द और ध इत्यादि बिंदु दिए गए हैं, जिसमें इन वृत्तों की स्थिति इसी प्रकार ज्ञात करनी है जैसे वृत्त अ की स्थिति अभी आपको बताई गई। deshantar और समय। समय को मापने का सबसे अच्छा साधन पृथ्वी, चंद्रमा एवं ग्रहों की गति है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त प्रतिदिन होता है, अतः स्वाभाविक ही है कि यह पूरे विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है। स्थानीय समय का अनुमान सूर्य के द्वारा बनने वाली परछाई से लगाया जा सकता है, जो दोपहर में सबसे छोटी एवं सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है। greenich पर स्थित प्रमुख याम्योत्तर पर सूर्य जिस समय आकाश के सबसे ऊँचे बिंदु पर होगा, उस समय याम्योत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी। चूँकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो greenich के पूर्व में हैं, उनका समय greenich समय से आगे होगा तथा जो पश्चिम में हैं, उनका समय पीछे होगा। यहाँ पुनः चित्र दो दशमलव आठ को आप देख सकते हैं। समय के अंतर की दर की गणना निम्नलिखित विधि से की जा सकती है। पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूम जाती है, अर्थात वह एक घंटे में 15 डिग्री एवं 4 मिनट में एक डिग्री घूमती है। इस प्रकार जब greenich में दोपहर के 12 बजते हैं, तब greenich से 15 डिग्री पूर्व में समय होगा 15 गुणा चार बराबर 60 मिनट, अर्थात greenich के समय से एक घंटा आगे, अर्थात वहाँ दोपहर का एक बजा होगा। लेकिन greenich से 15 डिग्री पश्चिम का समय greenich समय से एक घंटा पीछे होगा, यानी वहाँ सुबह के 11 बजे होंगे। इसी प्रकार जब greenich पर दोपहर के 12 बजे होंगे, उस समय 180 डिग्री पर मध्य रात्रि होगी। किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में अपने उच्चतम बिंदु पर होता है, दोपहर में उस समय घड़ी में दिन के 12 बजते हैं।
इस प्रकार घड़ी के द्वारा दिखाया गया समय उस स्थान का स्थानीय समय होगा। आप देख सकते हैं कि दिए गए देशांतरीय याम्योत्तर पर सभी स्थानों का स्थानीय समय समान है। हम manak samay क्यों मानते हैं? अलग-अलग याम्योत्तर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में अंतर होता है। पृष्ठ सोलह। उदाहरण के लिए, बहुत से देशांतरों से होकर गुजरने वाली रेलगाड़ियों के लिए समय सारणी तैयार करना कठिन होगा। भारत में गुजरात के द्वारका तथा असम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा 45 मिनट का अंतर होगा। इसलिए यह आवश्यक है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी याम्योत्तर के स्थानीय समय को देश का manak samay माना जाए। इस याम्योत्तर रेखा के स्थानीय समय को पूरे देश का manak samay माना जाता है। भारत में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व, अर्थात बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व को मानक याम्योत्तर माना गया है। इस याम्योत्तर के स्थानीय समय को पूरे देश का manak samay माना जाता है। इसे भारतीय manak samay के नाम से जाना जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव नौ में भारत के मानचित्र पर भारत का मानक याम्योत्तर दर्शाया गया है। कबीर भोपाल के निकट एक छोटे से नगर में रहता है। वह अपने मित्र आलोक से कहता है कि वो लोग आज रात्रि में नहीं सो पाएँगे। भारत एवं इंग्लैंड के बीच एक क्रिकेट मैच लंदन में दो बजे अपराह्न में शुरू होगा। अर्थात भारत के समयानुसार मैच शाम के साढ़े सात बजे शुरू होगा तथा देर रात्रि में समाप्त होगा। क्या आप जानते हैं कि भारत एवं इंग्लैंड के बीच समय में क्या अंतर है? भारत greenich के पूर्व बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व में स्थित है तथा यहाँ का समय greenich समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। इसलिए जब लंदन में दोपहर के दो बजे होंगे, तब भारत में शाम के साढ़े सात बजे होंगे। कुछ देशों का देशांतरीय विस्तार अधिक होता है, जिसके कारण वहाँ एक से अधिक manak samay अपनाए गए हैं। उदाहरण के लिए, रूस में ग्यारह मानक समयों को अपनाया गया है। पृथ्वी को एक एक घंटे वाले 24 समय क्षेत्रों में बांटा गया है। इस प्रकार प्रत्येक समय क्षेत्र 15 डिग्री deshantar तक के क्षेत्र को घेरता है। अभ्यास। प्रश्न एक।
आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला, पृथ्वी का सही आकार क्या है? दूसरा, globe क्या है? तीसरा, kark rekha का अक्षांशीय मान क्या है? चौथा, पृथ्वी के तीन ताप कटिबंध कौन से हैं? पांचवा, akshansh एवं deshantar रेखाएँ क्या हैं? छठा, ऊष्मा की सबसे अधिक मात्रा ushankatibandh क्यों प्राप्त करते हैं? सातवां, जब भारत में शाम के साढ़े पाँच बजते हैं, तब लंदन में दोपहर के बारह क्यों बजते हैं? पृष्ठ सत्रह, प्रश्न दो। सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला, प्रमुख याम्योत्तर का मान है क नब्बे डिग्री, ख शून्य डिग्री, ग साठ डिग्री। दूसरा, शीत कटिबंध किसके नजदीक पाया जाता है? क ध्रुवों, ख vishuwat vrit, ग kark rekha. तीसरा, देशांतरों की कुल संख्या है क 360, ख 180, ग 90। चौथा, दक्षिण ध्रुव वृत्त स्थित है क उत्तरी गोलार्ध में, ख दक्षिणी गोलार्ध में, ग पूर्वी गोलार्ध में। पांचवा, ग्रिड किसका जाल है? क अक्षांशों यानी समानांतर रेखाओं एवं देशांतरीय याम्योत्तरों का, ख kark rekha एवं makar rekha का, ग उत्तर ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव का। प्रश्न तीन, खाली स्थान भरें। पहला, makar rekha रिक्त स्थान पर स्थित है। दूसरा, भारत का मानक याम्योत्तर रिक्त स्थान है। तीसरा, शून्य डिग्री याम्योत्तर को रिक्त स्थान के नाम से जाना जाता है। चौथा, देशांतरों के बीच की दूरी रिक्त स्थान की तरफ घटती जाती है। पांचवा, उत्तर ध्रुव वृत्त रिक्त स्थान गोलार्ध में स्थित है। आओ कुछ करें। पहला, पृथ्वी के अक्ष, vishuwat vrit, kark rekha एवं makar rekha, उत्तर ध्रुव वृत्त तथा दक्षिण ध्रुव वृत्त को दर्शाते हुए एक चित्र बनाएं। आओ खेलें। पहला, कार्डबोर्ड पर समान आकार लगभग तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले छह वृत्त बनाकर उन्हें काट लें। उसके व्यासों उत्तर दक्षिण, पूर्व पश्चिम तथा साढ़े तेईस डिग्री कोणों को वृत्त के प्रत्येक भाग में चिन्हित करें, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। पृष्ठ अठारह। अब उत्तर एवं दक्षिण रेखा पर उन वृत्तों को एक दूसरे के ऊपर रखकर उत्तर दक्षिण रेखा को सिल दें।
अब बारह अर्धवृत्त बनते हैं। मान लें कि एक अर्धवृत्त greenich याम्योत्तर अर्थात प्रमुख याम्योत्तर जो शून्य डिग्री को दर्शाता है। यहां से छठा अर्धवृत्त 180 डिग्री याम्योत्तर होगा। दोनों तरफ शून्य डिग्री तथा 180 डिग्री के बीच पांच अर्धवृत्त होंगे, जो 180 डिग्री की दूरी पर पूर्व एवं पश्चिम deshantar हैं। ध्रुवों को दिखाने के लिए उत्तर दक्षिण रेखा के दोनों छोरों पर पिन लगा दें। पूर्व पश्चिम बिंदुओं को छूता हुआ एक रबर बैंड लगा दें, जो कि vishuwat vrit को दर्शाएगा। पूर्व पश्चिम बिंदुओं के साढ़े तेईस डिग्री उत्तर एवं दक्षिण बिंदुओं पर दो रबर बैंड लगा दें, जो कटिबंधों को दर्शाएंगे। इसी के साथ आठ पाठों की इस पुस्तक का दूसरा पाठ यहां समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।